तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक छोटी सी ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं। आपको मालूम होगा OnePlus ने अपना latest Oxygen O S eleven release कर दिया है और उसी के साथ में यहाँ पे उन्होंने रिलीज किए हैं कुछ अमेजिंग वॉलपेपर, जो कि एक लाइव वॉलपेपर आप कह सकते हो। अब से पहले Xiaomi ने वैसा किया था, अपने M I U I twelve के साथ में कुछ वॉलपेपर्स लॉन्च किए थे जो कि लोगों को बहुत पसंद आए थे। तो उसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। आई बटन में लिंक आपको दे दूंगा कि आप अपने किसी भी फोन पर कैसे M I U I twelve के लाइव वॉलपेपर्स इस्तेमाल कर सकते हैं। और आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने किसी भी डिवाइस पे OnePlus के oxygen O S eleven के वॉलपेपर्स कैसे यूज कर सकते हैं। लाइव वॉलपेपर्स की बात कर रहा हूं। तो बिना ज्यादा टाइम गए अपना वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले कहना चाहूंगा वीडियो अच्छा लगे लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो गाइज ये आप देख सकते हैं अभी मैंने अपने डिवाइस पे एक नॉर्मल वॉलपेपर लगाया हुआ है और अब हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं oxygen O S eleven का वॉलपेपर। तो भाई सबसे पहले तो आपको डाउनलोड करने होंगे। डाउनलोड के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दो फाइल्स हैं, दरअसल तीन फाइल्स हैं, आप तीनों डाउनलोड कर लेना। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद में आपको सिंपली अपने फ़ोन पे इनको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है और इंस्टॉल करने के बाद में आपको इन्हें अप्लाई करना होगा। तो आपके फ़ोन के अंदर अगर लाइव वॉलपेपर का ऑप्शन है तो आप वहाँ से इनको सेलेक्ट करके लगा सकते हैं। और अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई भी लाइव वॉलपेपर का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको इसके लिए कोई भी गैलरी वगैरह डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसमें लाइव वॉलपेपर का सपोर्ट होता हो। जैसे आप गूगल की गैलरी गो कर सकते हैं डाउनलोड, उसमें आपको लाइव वॉलपेपर सपोर्ट मिल जाता है। तो अभी मैं अपने स्क्रीन पे यहाँ पे प्रेस करूंगा और होल्ड रखूंगा। इसके बाद में स्टाइल्स एंड वॉलपेपर में जाते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं लाइव वॉलपेपर का सेक्शन। अब इसमें OnePlus eight T के दो वॉलपेपर हैं और एक OnePlus का नॉर्मल oxygen O S वाला है। तो यहाँ पे हमें बेसिकली तीन वॉलपेपर मिल जाते हैं। फर्स्ट वाले को हम सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं किस तरह का है। तो यहाँ भी प्रीव्यू कर देते हैं, फुल स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। फिलहाल इसको हटा देते हैं और सेट वॉलपेपर कर लेते हैं। Home screen and lock screen दोनों पे हमें इसको अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हैं किस तरह का यहाँ पे एनिमेशन है। और एक और चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो ये है, जब हम इसको लॉक करेंगे एंड then फिर से अनलॉक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक एनिमेशन दिखेगा। और अभी हम इसको वापस से अनलॉक करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं जब भी आप अपने डिवाइस को अनलॉक करेंगे, लॉक करेंगे या फिर स्क्रीन ऑफ करके ऑन करेंगे, हर बार इसमें आपको एक मूवमेंट दिखाई देगा। वैसे ही जो दूसरा वॉलपेपर है उसमें आपको कुछ कलर्स वगैरह चेंज देखने को मिल जाते हैं। जैसे ये अभी लाइट थीम के साथ में हमको मिलता था, लेकिन ये वाला कुछ अलग कलर के साथ में, इसको आप डार्क थीम के साथ में कंपेटेबल देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें भी वही मूवमेंट हो रहा है। फिर से स्क्रीन को ऑफ करेंगे, ऑफ करने के बाद ऑन करेंगे तो पहला तो आपने देखा यहाँ पे किस तरह से इसमें थोड़ा सा बदलाव हुआ, किस तरह से मूवमेंट ये कर रहा है। और जैसे स्क्रीन को अनलॉक किया उसके बाद में फिर से आप देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी एकदम मतलब ग्लास ट्रांसपेरेंसी जैसा इफेक्ट है वॉलपेपर में, काफ़ी पसंद आया मुझे। अगर आप भी अपने डिवाइस पे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। डाउनलोड कीजिए और अपने फ़ोन पे सिंपली इंस्टॉल कीजिए। तो दोस्तों बस यही था आज के इस वीडियो में, और उम्मीद करता हूँ वीडियो देखने के बाद में आप अपने डिवाइस पे OnePlus के oxygen O S eleven के लाइव वॉलपेपर्स आराम से इस्तेमाल कर पाएंगे। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा मेरे सब्सक्राइबर्स को जो मुझे फॉलो करते हैं रेगुलर बेसिस पे, कि अब मैं अपने डिवाइस के लिए जो भी मैक्स प्रो एम वन है या फिर Realme X है, इनके लिए कोशिश करूंगा कि oxygen O S के जो पोर्ट होती है वो इन पे इंस्टॉल करूं, ताकि आप भी अपने डिवाइस पे oxygen O S का मज़ा ले पाएँ और सारी चीज़ें वैसे ही इंजॉय कर सकें जैसे OnePlus वाले करते हैं। तो बस यही था आज के इस वीडियो में। आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना ताकि आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो। मन में कोई बात है, किसी तरह का कोई भी सवाल सुझाव कुछ भी है तो कमेंट में लिख सकते हो, और मैं मिलता हूं आपसे आने वाले वीडियोज़ में। तब तक के लिए गुड बाय।